उम्र के साथ ही साथ कोई ना कोई परेशानी लगी रहती है। कभी हमें घुटने में दर्द होता है, कभी हमें कमर में दर्द होता है, बेवजह ही थकावट लगती है, किसी काम को करने का मन नहीं करता, ऐसा लगता है पड़े रहो। हड्डियों को मजबूत करना चाहते हैं, शारीरिक थकान को दूर करना चाहते हैं, शरीर को हष्ट पुष्ट बनाना चाहते हैं, तो मैं आपके लिए, अपने परिवार के लिए कुछ ऐसी रेमेडीज़ लेकर आई हूँ जिसके कुछ दिनों के इस्तेमाल से ही आपको रिजल्ट मिलने लगेगा। <clears throat> उन्हीं में से सबसे पहले मैंने लिया है मेथी के बीज, जिसे हम लोग फेनुग्रीक सीड भी कहते हैं। मेथी के बीज बहुत ही ज़्यादा ताकतवर बीज होते हैं, कई बीमारियों से हमें बचाता है मेथी का सेवन। <clears throat> मेथी का पानी पीने का सही तरीका है सुबह पिए, खाली पेट पिए। इसके लिए आपको क्या करना है, दो छोटे चम्मच मेथी लीजिए, रात भर पानी में फुलाकर, भिगाकर, सोख करके रख दीजिए। सुबह उठकर इस पानी को हल्का सा गर्म करके फिर पीजिए। अगर हाई बीपी है ना तो आपका ब्लड प्रेशर कंट्रोल में आएगा अगर सुबह उठकर आप मेथी का पानी पिएंगे तो। इसमें इतना ज़्यादा पोटेशियम होता है, ये हमारे ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करता है, दिल के रोग के खतरे से बचाता है। यानी कि मेथी का पानी पीने से कोलेस्ट्रॉल की समस्या भी दूर होती है, हमारे हार्ट को मजबूत बनाता है फेनुग्रीक वाटर। इतना ज़्यादा ताकतवर होता है मेथी का पानी। इसके अलावा जो मेथी के बीज होते हैं ना दोस्तों, आप चाहें तो ठंड के मौसम में इसकी सब्ज़ी बनाकर भी ज़रूर खाएं। यदि मेरा यूट्यूब परिवार मुझे कमेंट करेगा कि मेथी की सब्ज़ी कैसे बनाई जाती है तो मैं आपको सब्ज़ी बनाकर भी दिखाने वाली हूँ। तो देख सकते हैं रात भर मैंने इसे भिगा कर रखा था। आप मेथी के पानी का कलर देख सकते हैं, सारी गुडनेस इस पानी में आ गई है। आप चाहें तो इस पानी को हल्का सा गर्म करके पिएं, खासकर ठंड के मौसम में। डायबिटीज़ की बीमारी को दूर करता है मेथी के पानी का सेवन, हमें हमारे कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करेगा। इसके अलावा जो लोग बढ़ते हुए वज़न से परेशान हैं, वज़न को घटाना चाहते हैं, वे फेनुग्रीक वाटर को अच्छी तरह से उबाल लें, छान लीजिए और गरम-गरम ही पीना है। इतना गरम पीजिए जितना आप लोग चाय कॉफ़ी सिप ले लेकर पीते हैं, वैसे ही गरम-गरम फेनुग्रीक वाटर को पीजिए। शरीर में जमे हुए फैट को, शरीर में जमी हुई चर्बी को तेज़ी से कम करेगा फेनुग्रीक वाटर और साथ ही साथ आपके मोटापे को दूर करेगा, पेट जो कि बाहर निकल चुका है उसे बिल्कुल ही कम करेगा। छान लीजिए और फिर मेथी का पानी आपको पीना है। सुबह पिएं, खाली पेट पिएं, चाय कॉफ़ी पीने से पहले लीजिए, बहुत अच्छा आपको रिजल्ट मिलेगा। मैंने जैसा आपको बताया, मेथी का सेवन हमें बहुत सी बीमारियों से बचाता है। जिन्हें जॉइंट पेन, गठिया, अर्थराइटिस की परेशानी है, उन्हें भी मेथी का पानी ज़रूर पीना चाहिए। हड्डियों को मजबूत बनाता है, मांसपेशियों की अकड़न जकड़न को दूर करता है मेथी का पानी। इसी तरह से मेथी के तेल से अगर हम मालिश करते हैं, इससे भी हमारे हड्डियों की सूजन काफ़ी हद तक कम होती है।
इसके लिए आपको क्या करना है, यहाँ पर मेथी को सरसों तेल में डालकर पका लीजिए। आप चाहें तो मेथी के साथ आधा चम्मच अजवाइन भी डाल सकते हैं, जिसे हम लोग कैरम सीड भी कहते हैं। मेथी और अजवाइन का तेल बहुत ही ज़्यादा पावरफुल ऑयल होता है। एक कटोरी में सरसों का तेल ले लीजिए, आधा चम्मच अजवाइन के दाने, एक चम्मच मेथी के बीज को डालकर इस तेल को अच्छा पका लें और फिर इस तेल का आप लोग इस्तेमाल करें। पुराने से पुराना आपका हड्डियों का दर्द, जोड़ों का दर्द, ज्वाइंट पेन बिल्कुल ही ठीक होगा। आप यहाँ पर सरसों तेल की जगह तिल का तेल भी ले सकते हैं, सेसमे सीड ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो तेल को आप चाहें ना तो गैस पर स्लो फ्लेम पर थोड़ा पका लीजिए। इसके बाद आप इस तेल को चाहें तो छान कर किसी डिब्बी में डाल लीजिए। इससे आपके जोड़ों की सूजन दूर होगी, पैरों में कहीं लचक आ गई है, मोच आ गई है, वहाँ पर भी इस तेल से मालिश करें। शरीर के किसी हिस्से की नस दब गई है तो दबी हुई नस को ठीक करने के लिए, कमज़ोर नसों को ताकतवर बनाने के लिए भी मेथी अजवाइन के तेल से रोज़ मसाज करिए, आपको तुरंत ही इसका फ़ायदा मिलेगा। मांसपेशियों में मजबूती आएगी, हड्डियों की कमज़ोरी दूर होगी और घुटनों में जो ग्रीस खत्म हो गया है, घुटनों में जो बहुत तकलीफ़ है चलने फिरने में, वो सारी परेशानियाँ बिल्कुल ही दूर होंगी। तो देखिए, मेथी का तेल अच्छी तरह से पकना शुरू हो गया है और अजवाइन मेथी की बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। जो होम रेमेडीज़ होती है ना दोस्तों, वो हंड्रेड परसेंट वर्क करती हैं। होम रेमेडीज़ का कभी भी कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। ज़रूरी नहीं कि हम बहुत महँगा पैसा, बहुत पैसा खर्च करके बहुत महँगी ट्यूब लाएँ मालिश करने के लिए, जो कि हमें हड्डियों के दर्द से बचा ले। घर का बना हुआ ये जो तेल है, ये बहुत ही ज़्यादा पावरफुल ऑयल है। जिन्हें वेरिकोज वेन की समस्या है, पिंडलियों में नसों का गुच्छा इकट्ठा हो गया है, वहाँ पर भी मालिश करने से आपको दर्द से राहत मिलेगी। एक नेचुरल पेन किलर का काम करता है ये मैजिकल ऑयल। दर्द को खींचेगा, सूजन को उतारेगा, पैरों में सूजन है, मोच आ गई है, लचक आ गई है, उसे बिल्कुल दूर करेगा। कमर पे लगाएँ, घुटनों में लगाएँ, गर्दन में बच्चों को दर्द है, आप बच्चों को भी इस तेल से मालिश कर सकते हैं। कई बार बच्चे खेलते खेलते गिर जाते हैं ना, आप केवल इस तेल से मालिश करें। ज़रूरी नहीं है कि बहुत महँगे ऑइंटमेंट से मालिश करें, इस तेल से मालिश करें। कई बार हम भारी चीज़ उठा लेते हैं ना, तो हाथों की कलई लचक जाती है, तब भी आप इस तेल से मालिश करेंगे तो आपकी हाथों की कलई की दर्द ख़त्म होगा, सूजन ख़त्म होगी और जो नस थोड़ी सी सिकुड़ गई है, सिकुड़ी हुई नस भी ठीक होगी। इसके अलावा कभी-कभी मेथी के पानी के साथ ही साथ अजवाइन और कलौंजी का पानी पिएं, कभी-कभी अजवाइन और सौंफ का पानी पिएं। सुबह उठकर आपको एक चम्मच सौंफ और अजवाइन को एक बड़े ग्लास भर के पानी में अच्छी तरह से उबाल लेना है, छान लीजिए।
और फिर आप उसे सिप ले लेकर पीजिए। इससे भी आपकी हड्डियों की कमज़ोरी दूर होगी और दिन भर आप चुस्ती फुर्ती महसूस करेंगे। शरीर में किसी भी हिस्से में दर्द होता है ना तो हमारा मन काम करने में नहीं लगता है। इससे दिन भर आप एनर्जेटिक फील करेंगे, शारीरिक दुर्बलता दूर होगी और हड्डियों में मजबूती आएगी। इस ड्रिंक को थोड़ा स्वादिष्ट बनाने के लिए आप चाहें तो एक छोटा सा टुकड़ा गुड़ का डाल सकते हैं ताकि आपको पीना अच्छा लगे, आप इसे ले सकें। हाँ, जो लोग वज़न कम करने के लिए सौंफ अजवाइन का पानी पी रहे हैं या मेथी का पानी पी रहे हैं, वे लोग यहाँ पर बिल्कुल भी जैगरी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। बाकी लोग आधा चम्मच गुड़ डालें। गुड़ भी आयरन से भरपूर होता है, हमें एनीमिक होने से बचाता है, हमारी सूजन को दूर करता है, हड्डियों को मजबूत बनाता है गुड़ का पानी। तो परिवार को वीडियो कैसा लगा, कुछ दिन आप इस रेमेडी को ज़रूर ट्राई करें, हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। वीडियो पसंद आया है लाइक करें, Shikha's Kitchen चैनल को सब्सक्राइब।